बांग्लादेश में जो हो रहा है वो यहाँ भी हो सकता है। ये बयान किसी आम नागरिक का नहीं, बल्कि ये बयान पूर्व विदेश मंत्री salman khurshid का है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने दिल्ली में एक कार्यक्रम में ये बात कही। उन्होंने कहा कि कश्मीर में सब कुछ सामान्य लग रहा है, हम भले ही जीत का जश्न मना रहे हों, हालांकि निश्चित रूप से कुछ लोगों का मानना है कि वो जीत या 2024 की सफलता शायद मामूली थी, शायद बहुत कुछ करने की ज़रूरत थी। उन्होंने कहा, सच्चाई ये है कि सतह के नीचे कुछ अलग ही है। बांग्लादेश में जो हो रहा है वो यहाँ भी हो सकता है। बांग्लादेश में जून से आरक्षण के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। अगस्त में ये और हिंसक हो गया, कई लोगों की जानें चली गईं और उसी के बाद लोगों की बढ़ती आवाज़ के कारण शेख हसीना को कुर्सी छोड़नी पड़ी। उन्हें देश से भागने के लिए मजबूर होना पड़ा। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राष्ट्रीय जनता दल के सांसद मनोज झा के नागरिकता संशोधन अधिनियम और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर के खिलाफ शाहीन बाग आंदोलन के बारे में बात की और कहा कि आंदोलन को उचित श्रेय नहीं दिया गया। शाहीन बाग की सफलता को उसकी उपलब्धियों की भव्यता के पैमाने पर नहीं मापा गया। उन्होंने कहा कि याद रखें कि शाहीन बाग विरोध का कारण था। जब सांसद हार गई तो सड़कें जीवंत हो गईं। दिल्ली के शाहीन बाग में महिलाओं के नेतृत्व में नए नागरिकता कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन लगभग 100 दिनों तक जारी रहा था और पूरे देश में इसी तरह के प्रदर्शनों को प्रेरित किया गया। मनोज झा का मानना है कि शाहीन बाग आंदोलन सफल रहा। वहीं salman khurshid के विचार हैं कि आंदोलन विफल रहा, क्योंकि विरोध प्रदर्शन का हिस्सा रहे कई लोग अभी भी जेल में हैं। कांग्रेस नेता salman khurshid ने कहा कि देश में शाहीन बाग जैसा दूसरा आंदोलन नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि आपको बुरा लगेगा अगर मैंने कहा कि शाहीन बाग विफल हो गया। हम में से बहुत से लोग मानते हैं कि शाहीन बाग सफल रहा, लेकिन मैं जानता हूं कि शाहीन बाग से जुड़े लोगों के साथ क्या हो रहा है। उनमें से कितने अभी भी जेल में हैं, उनमें से कितनों को जमानत नहीं मिली, उनमें से कितने लोगों के बारे में क्या कहा जा रहा है कि वो देश के दुश्मन हैं। जैसा बयान salman khurshid ने दिया वैसा ही कांग्रेस के एक नेता ने दिया। पार्टी के वरिष्ठ नेता सज्जन वर्मा ने कहा कि नरेंद्र मोदी एक दिन जो जनता आकर सड़क पर हिलोरे ले रही है। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि इतने वरिष्ठ नेता को ऐसा बयान देना चाहिए। कांग्रेस के नेता को देश की संप्रभुता का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। वैसे तो हर छोटी सी घटना पर लोकतंत्र खतरे में आ जाता है, लेकिन क्या कांग्रेस को अब अपने ही नेता के बयान पर परहेज नहीं करना चाहिए? और कांग्रेस अब तक चुप क्यों है?
मैं तो सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूं, 2 दिन से टीवी पे आप देख रहे हो, बांग्लादेश की जनता शेख हसीना की गलत नीतियों की वजह से, बांग्लादेश की सरकार की गलत नीतियों की वजह से कल प्रधानमंत्री आवास में घुस गई, राष्ट्रपति भवन में घुस गई। याद रखना नरेंद्र मोदी जी, एक दिन ये जनता जितने सड़क पे हिलोरे ले रही है, एक दिन तुम्हारी गलत नीतियों से तुम्हारे प्रधानमंत्री निवास में घुस जाएगी, कब्जा कर लेगी।
ऐसे अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.